नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका KPL agriculture YouTube channel में। दोस्तों आज हम हिंदी का इसमें टॉपिक है वाक्यांश के लिए एक शब्द के कुछ शब्द हैं, उन पर हम चर्चा करेंगे इस वीडियो में। चलिए शुरू करते हैं। जो दुख या भय से पीड़ित हो उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे कातर कहते हैं। जो दुख या भय से पीड़ित हो उसे कातर कहते हैं। वृक्ष लता फूलों से घिरा हुआ कोई सुंदर स्थान, दोस्तों क्या कहलाता है? वृक्ष लता फूलों से घिरा हुआ, घिरा हुआ, घिरा हुआ नहीं है सॉरी, ये घिरा हुआ कोई सुंदर स्थान। तो दोस्तों कुंज कहलाता है वो स्थान। वृक्ष लता फूलों से घिरा हुआ, घिरा हुआ कोई सुंदर स्थान क्या कहलाता है? कुंज। शरीर का व्यापार करने वाली स्त्री क्या कहेंगे एक शब्द में, वाक्यांश के लिए एक शब्द? तो दोस्तों उसे गणिका कहते हैं, गणिका। जो जल से उत्पन्न होता हो या जल से उत्पन्न होता हो, तो दोस्तों जल से उत्पन्न होता है कमल या जलज। वैसे दोस्तों इसका जो एक शब्द होगा उसके लिए जलज बोलेंगे, उदाहरण कमल है तो यहाँ पर सही क्या होगा? जलज। और दोस्तों जल का जलज है वो उसका जैसे थोड़ा विच्छेद करते हैं तो होता है जल प्लस जय, यानी जल से जन्म लेने वाला। कमल होता है, लेकिन कमल एक शब्द के लिए ठीक नहीं रहेगा, कमल की जगह जलज ठीक रहेगा। वह पहाड़, वह पहाड़ जिसके मुंह से आग निकले, तो दोस्तों ज्वालामुखी कहते हैं जिसके मुंह से आग निकलती है। भोजन करने की इच्छा, तो दोस्तों भोजन करने की इच्छा जिगत्सा कहलाती है, जिगत्सा। जो अकारण जुल्म ढाता हो उसे क्या कहेंगे एक शब्द में? जो अकारण जुल्म ढाता हो, तो दोस्तों उसे कहेंगे जालिम सिंह। एक क्वेश्चन भी आया था agriculture supervisor 2015 में, जालिम सिंह की हवेली कहाँ स्थित है? तो कोटा था उसका आंसर सही। तो ये जालिम सिंह है जो अकारण जुल्म ढाता है। अब उसका तो पता नहीं वो जुल्म ढाता था या नहीं ढाता था, उसका नाम था जालिम सिंह, लेकिन वाक्यांश के लिए एक शब्द में प्रयोग करें तो उसको जालिम सिंह बोलेंगे एक शब्द में, नहीं सॉरी जालिम बोलेंगे, सिंह नहीं लगेगा, जालिम। ये सिंह हटा देते हैं, ओनली जालिम।
जिसने आत्मा को जीत लिया हो, आत्मा को जीत लिया हो, क्या कहेंगे उसे एक शब्द में? तो दोस्तों उसे कहेंगे जितात्मा। जितात्मा, जिसने आत्मा को जीत लिया हो, जितात्मा। जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो, जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो, दोस्तों जीतेंद्रिय सिंपल है, इसका लिखना जरूरी नहीं है, जीतेंद्रिय आप सब जानते हो। जो गुप्त रूप से निवास कर रहा हो उसे क्या कहेंगे एक शब्द में? जो गुप्त रूप से निवास कर रहा हो तो दोस्तों उसे कहेंगे छदमवासी। जो गुप्त रूप से निवास कर रहा हो छदमवासी। संकुचित विचार रखने वाला, एक शब्द में क्या कहेंगे? संकुचित विचार रखने वाला दकियानूस कहेंगे। संकुचित विचार रखने वाला दकियानूस। जिसको मापना कठिन हो, जिसको मापना कठिन हो दुष्परिमेय। दुष्परिमेय यानी जिसको मापना कठिन हो, दुष्परिमेय। पुत्री का पुत्र, पुत्री का पुत्र दौहित्र। दौहित्र कहते हैं पुत्री का पुत्र, और पुत्री की पुत्री दौहित्री कहलाती है। पुत्री का पुत्र दौहित्र और पुत्री की पुत्री दौहित्र, दौहित्री। बुरे भाव से की गई संधि, बुरे भाव से की गई संधि दुर्भिसंधि। दुर्भिसंधि कहते, दुर्भिसंधि कहते हैं दुर्भि संधि यानी दुर्भिसंधि, दुर्भाव से की गई संधि, बुरे भाव से की गई संधि। सम्मान में दी जाने वाली भेंट, सम्मान में दी जाने वाली भेंट। तो दोस्तों नजराना कहलाती है सम्मान में दी जाने वाली भेंट, नजराना कहलाती है, नजराना। किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु, किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु। तो दोस्तों धरोहर, धरोहर या थाती कहते हैं किसी के पास रखी हुई दूसरे की वस्तु। जिसका उदय हाल में हुआ हो, जिसका उदय हाल में हुआ हो। तो दोस्तों नवजात कहते हैं उसे, नवजात, जिसका उदय हाल में हुआ हो नवजात कहलाता है। जो नया नया आया है, जो नया नया आया है।
नवागत या नवागुंतक, नवागत या नवागुंतक, नवागत या नवागुंतक। जिससे किसी प्रकार की हानि ना हो, जिससे किसी प्रकार की हानि ना हो। निरापद, निरापद, जिससे किसी प्रकार की हानि ना हो, निरापद। जो ममतत्व से रहित हो, जो ममतत्व से रहित हो। निर्मम, जो ममतत्व से रहित हो क्या कहलाएगा? निर्मम। नाटक का पर्दा गिराना, इसे एक शब्द में क्या कहेंगे? नाटक का पर्दा गिराना। पटाक्षेप या यवनिका, क्या कहेंगे? पटाक्षेप या यवनिका। दूसरे का मुंह ताकने वाला, दूसरे का मुंह ताकने वाला। तो दोस्तों परमुखापेक्षी, दूसरे का मुंह ताकने वाला परमुखापेक्षी। पहले कहा गया कथन, पहले कहा गया कथन। पूर्वोक्त, पूर्वोक्त यानी पहले कहा गया कथन, पूर्वोक्त। विदेश में रहने वाला, विदेश में रहने वाला क्या कहलाएगा एक शब्द में? विदेश में रहने वाला विदेशी कहलाएगा क्या विदेश में रहने वाला? दोस्तों प्रवासी कहलाएगा, प्रवासी। यहाँ पे थोड़ी कंफ्यूजन होती है इस शब्द में। विदेश में रहने वाला ऑप्शन में आ गया विदेशी, कुछ लोग विदेशी कर देंगे, लेकिन विदेश में रहने वाला क्या कहलाएगा? प्रवासी। किसी कार्य के बदले में की जाने वाली आशा, किसी कार्य के बदले में की जाने वाली आशा क्या कहलाती है एक शब्द में? प्रत्याशा। क्या बोलेंगे? प्रत्याशा। किसी कार्य के बदले में की जाने वाली आशा प्रत्याशा। पीने की इच्छा रखने वाला, पीने की इच्छा रखने वाला।
पिपासु, क्या बोलेंगे? पिपासु, पीने की इच्छा रखने वाला। शरणागत की रक्षा करने वाला। दोस्तों आपने राजस्थान जी के में पढ़ा होगा इतिहास में राजाओं की हिस्ट्री कि उसने उसके शरण, मतलब शरणागत को नहीं छोड़ा तो उन राजाओं में आपस में युद्ध हो गया। तो शरणागत की रक्षा पहले करते थे, कुछ राजाओं ने किया था, जैसे हमीर था रणथंभौर का, उसके बारे में बताया जाता है। तो ऐसे पहले चलता था, तो उसको एक शब्द में क्या कहेंगे? शरणागत की रक्षा करने वाला। प्रणतपाल, उसे क्या कहेंगे? प्रणतपाल, शरणागत की रक्षा करने वाला। जिसे देखकर अच्छा लगे, जिसे देखकर अच्छा लगे। प्रियदर्शी, जिसे देखकर अच्छा लगे क्या कहेंगे? प्रियदर्शी। जो किसी मत को सर्वप्रथम चलाता है, जो किसी मत को सर्वप्रथम चलाता है, तो दोस्तों वो प्रवर्तक कहलाएगा। जैसे अपने वो संतों का टॉपिक है तो उसमें होते ना कि निम्न संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है, तो ये इसका वाक्यों में एक एक शब्द हो गया ना, वाक्यांश के लिए एक शब्द में क्या हो गया? प्रवर्तक, जो किसी मत को सर्वप्रथम चलाता है, चलाता है वर्तमान में नहीं, जिसने इसे सर्वप्रथम चलाया था वो क्या हो जाएगा? प्रवर्तक। सर्पों का स्वामी क्या कहलाता है? सर्पों का स्वामी, तो दोस्तों फनींद्र को कहते हैं सर्पों का स्वामी फनींद्र। खाने का इच्छुक, खाने का इच्छुक। बुभुक्ष, क्या बोलेंगे? बुभुक्ष, खाने का इच्छुक बुभुक्ष। तो दोस्तों ये इच्छा से संबंधित कुछ शब्द हैं, जैसे जैसे है किसी को मारने की इच्छा, जिज्ञासा, क्या बोलेंगे? और जानने की इच्छा दोस्तों जिज्ञासा। कंफ्यूजन है ये थोड़ा, मैं आपको अगली कोई वीडियो हिंदी की बनाऊंगा उसमें बताऊंगा। और जिंदा रहने की इच्छा जिजीविषा, और भोजन करने की इच्छा दोस्तों यहाँ देखिए, यहाँ क्या है? यहाँ है खाने की इच्छा, खाने का इच्छुक, तो क्या हो गया? विभुक्ष। और भोजन करने की इच्छा दोस्तों क्या हो, क्या होती है? जिगत्सा। हमने आपको इसी वीडियो में बताया था, क्या हो गई? जिगत्सा हो जाती है भोजन करने की इच्छा। और दोस्तों जानने की इच्छा जिज्ञासा है, और किसी को मारने की इच्छा जिज्ञासा। तो थोड़े कॉमन से शब्द हैं। और किसी को जीत लेने की इच्छा रखने वाला, दोस्तों एक एक शब्द भी है, जीत लेने की इच्छा रखने वाला होता है जिगीसु। क्या होता है दोस्तों? जिगीसु होता है। चलो इन जो कॉमन कॉमन शब्द हैं इनका भी हम कुछ एक साथ करके सबका बताएंगे। और इच्छा के शब्द दो तीन हो गए, मारने की इच्छा, जीत जीत लेने की इच्छा, जीतने की इच्छा, इंद्रियों को जीतने वाला, तो बहुत कुछ है इच्छा के। तो इस टॉपिक इच्छा को आप क्लियर करें। और दोस्तों एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहता हूँ कि कुछ सब्सक्राइबर्स के, हमारे दर्शकों के क्वेश्चन क्वेश्चन करते हैं कि सर आपकी कोई कोचिंग है क्या? तो दोस्तों हमारी कोई कोचिंग नहीं है, हमारा जो है बस ये यूट्यूब चैनल है और इसी पे हम वीडियो डालते हैं। इसके अलावा ना हमारी कोई कोचिंग है और ना ही मैं कोई ऐसा गवर्नमेंट टीचर हूँ जो आपको पढ़ाता हूँ। बस थोड़ी बहुत नॉलेज के लिए मैं ये वीडियो डाल देता हूँ। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखें। जो बहुत कॉल आते हैं कि सर आपकी कोचिंग कहाँ पे है, तो ना ही मैं कोई सर हूँ, आप सर नहीं, मुझे एक फ्रेंड कह सकते हो या दोस्त की तरह कह सकते हो। तो सर शब्द का भी प्रयोग ना करें क्योंकि मैं वास्तव में वैसे कहीं पढ़ाता नहीं हूँ। तो इस चीज़ का आपको जानकारी देना ज़रूरी था कि कोचिंग के लिए कॉल आते हैं कि सर कोचिंग वगैरह कराते हो, तो नो सर नो कोचिंग, आपकी दोस्त की तरह हूँ बस एक। और कमेंट्स करना अगर कोई आपका सुझाव हो, आप कमेंट्स में अपना नाम भी लिख सकते हो, कोई सुझाव हो आपका सुझाव भी दे सकते हो। और कृषि पर्यवेक्षक में थोड़ा बहुत उपयोगी है ये टॉपिक, इसका हिंदी के दस ग्यारह टॉपिक हैं, ज़्यादा नहीं है। दोस्तों हमारे चैनल पे पूरा सिलेबस तो हम नहीं करा पाएंगे, पूरा तो क्या पचास परसेंट भी नहीं करा पाएंगे, लेकिन किसी किसी टॉपिक पर हम वीडियो डालते हैं तो उससे थोड़ा क्या होता है, आपका उस टॉपिक पर अच्छी तरह से ध्यान जाता है और उसको आप अच्छी तरह से पढ़ने में आपको हेल्प मिलती है। ऐसा कुछ सोचकर हम वीडियो डाल देते हैं। तो लाइक करें वीडियो को, अच्छी लगी हो कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें और शेयर भी कर सकते हो आप अपने फ्रेंड्स में। तो चलिए ओके, अगली वीडियो के साथ फिर मिलते हैं।